Good morning everyone, you are watching food, fitness and fun और मैं हूँ डाइटिशन मन्जू मले तो सुबह की साथ ऐसी कौन सी हाबिट्स हैं जो आज कल मैं फॉलो कर रही हूँ, इंडोर रहते हुए अभी बज़े हैं सुबह के 4.41 So I'm an early morning person थोड़ा आज जल्दी उठी थी बिकाज मुझे ये सेट अप करना था, ये वीडियो शूट करना तो मेरे उज्वल टाइम जो होता है वो 4.45 से 4.50 के बीच में होता है तब से मेरे रूटीन स्टार्ट होता है और मैं सोने भी जल्दी जाती हूँ तो यही है मेरी मौर्निंग की पहली आदत जो अभी भी मैं फॉलो कर रही हूँ ये, habit of getting up early in the morning So this is how it looks at this early in the morning I'm sure आप इसे बहुत सारे लोग अभी office नहीं जा रहे है उनके बच्चे स्कूल नहीं जा रहे, इसकी वज़े से लेट उटने लग गए होंगे लेकिन please our request कि आपना जो morning routine है उसमें आप इस तरह बदलाव ना लाएं lazy होकर देर से उटना या फिर देर से सोना You have to follow the same routine अगर आपको fit रहना है, अगर आपको healthy रहना है ताकि वो सारी चीजें जो आप पहले करते थे normal routine में उससे आप जादा कर सके ना की कम क्योंकि morning उटने से आपका दिमाग fresh रहेगा, आप बहुत सारी चीजें कर सकते हैं उस time के अंदर planning कर सकते हैं जो मैं अभी आपको habits दिखाऊंगी वो सारी अगर आप follow करना चाहते हैं तो यह आपको करना होगा that is to get up early in the morning I am not saying कि आप 5 बजे ही उठें लेकिन अगर आप usually 6 बजे उठें तो 6 ही बजे उठें ना की late तो चलिए बढ़ते हैं दूसरी habit की तरफ So morning में अगर आप lukewarm water लेते हैं वो आपकी system के लिए बहुत अच्छा है आपकी body का जो natural detoxification process होता है वो उसे बहुत चीतने support करता है and it also helps you in your motion So morning में अगर आप lukewarm water पीते हैं 2-3 glass खासकर इस टाइम पर या आपकी immunity को भी support करेगा तो बहुत ज़रूरी है morning में उठके lukewarm water से अपनी दिन की शुरुवात करें So morning में दो चीज़े मैं करती हूँ Number one is planning a to-do list and then also reviewing my goals and to-do list जो मैंने पिछले दिन बनाई थी ये आप देख सकते हैं एक diary है जो मेरे लिए एक best pal कह सकते है मैं इस diary के बगार कही नहीं जाती चाहे मैं travel कर रही हूँ चाहे मैं कहीं भी जा रही हूँ This is always there with me आप कुछ देख सकते हैं past में किस तरह से मैं planning करती हूँ तोड़ा से मैंने इसके बारे में आपको बताया था मैं इसके अंदर time blocking का method यूज़ करके अपना routine भी plan करती हूँ और ये अगले हफते के लिए कुछ चीज़ें है to-do list है जो मैं plan कर रही हूँ weight loss challenge में मुझे plan करना है so pointers लिखने के लिए ये बहुत अच्छी एक planner जिसके शुरुवात मैंने 2020 के शुरुवात नहीं की थी ये कुछ habits हैं जो मैं track करती हूँ 10,000 steps हो चाहे वह water का intake हो, vegetables की intake हो calcium magnesium मैंने अभी start किया है लेना ये pointers हैं लेकिन कुछ detail चीजे लिखने के लिए मैं ये डारी प्रिफर करती हूँ basically ये मेठी research की डारी है youtube का बहुत सारा work मैं इसी मैं करती हूँ so the next thing that I am doing actually right now is listening to an audio book it is a book called the deep nutrition since I am not buying any new books so this is the way how I keep myself updated जितनी भी मेरी research आप देखते हैं मेरे videos में या फिर मेरे instagram पे जो मैं शेयर करती हूँ वो सारी books के थूँ आती है किसी इंसान में इतनी deep research करके वो book लिखी है हमारे लिए, आपके लिए तो उन shortcuts की बजाए कि आप जाके internet पे फटा फटा आए deeply suggest कि आप books में invest करें audio book हो चाहे आप वो paper book हो और बहुत important अगर आप fit होना चाहते हैं तो सही books पढ़ना ऐसे ही कुछ 5 books के बारे में मैंने आप से discuss किया था मैंने suggest किया था कि अगर आप ये 5 books पढ़ेंगे तो आपके लिए काफी फायदे मन होगा उन books के बारे में मैं information आपको नीचे दे दूँग लेकिन फिलहाल मैं ये book पढ़ रही हूँ और मैं हमेशा अपने साथ ये एक notebook रखती हूँ जिसके अंदर ये सारे जो pointers होते हैं, lines होते हैं मैं वो note down करती रहती हूँ, उन्हें refer करती हूँ I write down all the new things that I learn और हर book से मुझे कम से कम 5 या 10 चीजे ऐसी share करने को मिल ही जाती है जो नहीं है, जो मेरे लिए बहुत ही important होने वाली है सो अभी मैं at least half an hour to 40 minutes जब तक कोई नहीं उठे हैं जब तक मैं आराम से बैठी हूँ So this is my research time अगर आपको reading नहीं पसंद है तो आप वो काम करिए जो आपके लिए सबसे important काम है उस दिन के लिए इस समय उठकर इसके बाद आजकल जो मैंने start किया है आजकल मैं इन podcast में कई बार कुछ motivational चीज़े भी सुनती हूँ मेरे कुछ favorite YouTube channels हैं जैसे की Mindvalley तो I listen to their videos, उनकी podcast आते हैं जो मुझे काफी अच्छे लगते हैं और इस time में when you are kind of you know home bound, indoor हैं आप It is very important कि आप घर के अंदर रहें खुद को motivate करना, continue करने के लिए अपना काम करने के लिए day-to-day life में बने रहने के लिए बहुत important है so वो मुझे cheer up बहुत करता है so videos on mental health, physical health, psychology, even happiness के ऊपर when I'm feeling a little low तो ये सारे videos मुझे बहुत motivate करते हैं आम तर पर मुझे morning में walk करना और मैं fitness center जाती हूं वहाँ जाना पसंद है लेकिन फिलाल मैंने वो बन किया हुए तो I do my workout at home, 30 minutes का workout होता है which includes stretching and different exercises ये मेरा core दे था, तो mostly core की exercises है उसके अलावा कुछ yoga करती हूं this is the Suray Namaskar और ये टेबल टॉप है exercise के बीच में भी staying hydrated is very important बट जादा पानी ना पियें जादा पानी अवोइड करें उससे cramps पर सकते हैं indoor workout हो गया है और आप मैं जा रहे हूं outdoor थोड़ा सा yoga करने के लिए चलिए and by outdoor I meant my balcony बैलकेनी में बैटके मैं थोड़े मेडिटेशन करूंगी और बहुत जरूरी है इस टाइम पर तीन चार चीज़े में इस टाइम पर करती हूं gratitude पे करना साथ ही safety के लिए प्रे करना सब safe रहें मेरे आसपाव जो है मेरे परिवार वाले अपनी safety के लिए and thank करना God को की अभी तक हमें उन्होंने safe रखा है आगे भी हमारी health और हमारी fitness इची तरह बनाए रखें peace of mind so अपनी calmness के लिए भी प्रे करना बहुत important है so the workout is done now I'm going to take shower पना बिसमिन के बाद जाओंगी so एक healthy दिन की शुरुवात के लिए आपको एक healthy fuel चाहिए और वो आपको प्रोवाइड करता है आपका खाना यह मैं अपने intermittent fasting period के अंदर ही ले रही हूँ मेथी दाना पानी जैसे मैंने बताया था आपको कि अगर 20 calories से कम है तो वो drink आप ले सकते हैं अपने fasting period में और मैंने जो अपना eating window उपन किया वो उपन किया आमंड्स सोग आमंड्स और आपल किसाद जिसमें तोड़ा सा बीच में गाप था मैं अभी भी intermittent fasting follow कर रही हूं और usually I eat at around 10 15 10 30 और मेरा जो closing time होता है that is around 7 p.m so आज breakfast में बनी थे idli so I took two idlis एक kattori मैंने सांभर लिया which is also good in protein probiotics होते है अडली और peanut chutney that's again a good source of protein और carrot for fiber so एक अच्छा आपको breakfast खाना चाहिए जो light हो लेकिन nutritional dense हो so this was it so आज के लिए इतना ही I hope you like this vlog and आपको कुछ थोड़ा सा इससे help मिलेगी just want to say in the end stay safe, stay healthy, stay fit and I'll be back very soon bye-bye